दोस्तों, बिगनर लोग अगर स्टॉक मार्केट में आते हैं और वो सोचते हैं कि हमने, जैसे एग्जांपल के लिए बात बता रहा हूँ कि कोई स्ट्राइक प्राइस ऑप्शन ट्रेडिंग के अंदर निफ्टी या बैंक निफ्टी में जिसमें मूवमेंट ज़्यादा होता है, बैंक निफ्टी का मान के चलिए कि अगर उसका जो स्ट्राइक प्राइस है वो बीस रुपये, तीस रुपये या पचास रुपये है और वो एक ही दिन के अंदर चार सौ रुपये चला गया, तो यहाँ पर क्या होता है ना कि नया आदमी वो लालच में आ जाता है और वो ये सोचता है कि यार जो बीस रुपये का है वो आज सुबह था और शाम तक वो मार्केट क्लोजिंग के टाइम तक वो चार सौ चला गया, तो वो भावनाओं में बह जाता है और वो क्या करता है कि वो उसके उन उसको बाइंग करने के चक्कर में वो लग जाता है। ऐसा आपके साथ में एक दिन हो सकता है। एक दिन आपने, आपके पास में हज़ार रुपये था और आपने एक ही दिन में हज़ार का दस हज़ार बना लिया, लेकिन लॉन्ग टाइम में आपके साथ में ऐसा होना पॉसिबल नहीं है और ऐसा होता भी नहीं है। जनरली 99% लोगों के साथ में ऐसा नहीं होता है कि उन्होंने एक दिन अगर एक हज़ार रुपये का दस हज़ार बना लिया तो बार-बार ऐसा ही होगा, ऐसा नहीं होता है, क्योंकि टाइम डिके और ऑप्शन ट्रेडिंग है ना, बहुत जितना इजी दिखती है उतना इजी होती नहीं है। अगर मार्केट आपके अगेंस्ट में एक बार भी चला गया ना, तो आपका जितना भी पैसा है, जितना आपने कमाया है पिछले एक महीने के अंदर, वो पूरा का पूरा एक दिन के अंदर ख़त्म हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको सिर्फ एक स्ट्रेटेजी का फॉलो अप करना है और वो होता है ऑप्शन सेलिंग। बास्केट ऑर्डर में जाना है। मुझे लगता है कि जो भी स्टॉक मार्केट में बिगनर आते हैं वो बहुत ज़्यादा पैसा लेकर नहीं आते हैं, दस बीस हज़ार, तीस हज़ार, पचास हज़ार रुपये। अगर आपके पास में पचास हज़ार का अमाउंट है तो आपको ऑप्शन सेलिंग में जाना चाहिए और वो भी सिर्फ निफ्टी में। निफ्टी के ऑप्शन सेलिंग अगर आप करोगे तो वहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा प्रॉफिट होने के चांसेस होते हैं। अगर आप बैंक निफ्टी में जाते हो तो बैंक निफ्टी बहुत अनप्रेडिक्टेबल है और उसके अंदर लॉसेस होने के चांसेस रहते हैं, क्योंकि मूवमेंट उसके अंदर ऑप्शन सेलिंग करने के बाद में भी वाइल्ड मूवमेंट होता है उसके अंदर। तो यहाँ पर मैं आपको सिर्फ यही बोलूँगा कि आपको निफ्टी के अंदर जाना है ऑप्शन सेलिंग के अंदर, और निफ्टी के अंदर बास्केट ऑर्डर में आपको जाना है। इसको मैंने पिछले वाले वीडियो में आपको बताया था कि बास्केट ऑर्डर कैसे लगाया जाता है। आप आराम से पचास हज़ार में दो लॉट सेल कर सकते हैं, लेकिन आपको फिर भी एक लॉट के हिसाब से ही काम करना है। आपको पचास का पचास का एक लॉट अगर आप सेलिंग करेंगे तो सत्ताईस हज़ार रुपये के करीब, तीस हज़ार रुपये के करीब आपको अमाउंट लगेगा।